दोस्तों, मैं Aman Kaushik और बात करते हैं आज की सबसे बड़ी न्यूज़ के बारे में जो कि आ रही है boxing वर्ल्ड से। JAKE PAUL versus Tyron WOODLEY, boxer versus MMA fighter. तो दोस्तों, ये फाइट बुक हो गई है boxing वर्ल्ड के लिए। एक boxing फाइट, आठ राउंड की फाइट, 190 पाउंड वेट डिवीजन में दोस्तों ये फाइट बुक हो गई है जो कि होगी अब 28 अगस्त को। इस न्यूज़ के बारे में सुबह से ही आज पोस्ट आ रही थी, ट्वीट्स आ रहे थे, बट कंफर्म अब तक नहीं हुआ था। फाइनली एक कंफर्म सोर्स ने बताया कि ये फाइट दोस्तों बुक हो गई है with date. As of now जो जो डेट है वो 28 अगस्त है और ये फाइट होगी JAKE PAUL vs Tyron WOODLEY के बीच में। अब ये न्यूज़ इतनी बड़ी अपने आप में इसलिए है क्योंकि जो लास्ट फाइट थी JAKE PAUL की वर्सेस बेन एस्क्रेन, वो एक तरीके से एक मजाक था फैंस के साथ, वो वो एक मजाक था boxing फ़ैन के साथ, वो मजाक था MMA फैंस के साथ, क्योंकि हर हर एंगल से ये लोग जानते थे कि बेन एस्क्रेन किसी भी तरीके से एक प्रॉपर स्ट्राइकर नहीं है, but because of big money payday, you know, big bucks, वो फाइट बेन एस्क्रेन ने एक्सेप्ट की थी। और जिस तरीके से वो ये फाइट हारे थे, एक एक यू नो दिल खट्टा हो गया था। और उसके बाद से लेके अब तक न्यूज़ आ रही थी कि JAKE PAUL कर टॉन्ट कर रहे थे current UFC welterweight champ Kamaru Usman को, और बहुत से नाम वो बीच में आ रहे थे। चेल सनन ने अपना नाम बीच में एक बार पुश किया था कि he can fight him, but दोस्तों फाइनली आज ये फाइट है, ये बुक हो गई है। टायरन वुडली जो कि टीममेट थे, काम कर रहे थे as a corner man for Ben Askren in his last fight against JAKE PAUL, और एक ऑल्ट्रेशन हुई थी boxing वर्ल्ड में। जब आपके हैंड रैप होते हैं तो अपोजिट टीम का एक you know एक पर्सन वहाँ पे रह सकता है ये चेक करने के लिए कि जो रैपिंग है वहाँ कुछ you know कुछ हेरा फेरी तो नहीं हो रही है। और वुडली ओवरसी कर रहे थे कि कैसे रैपिंग हो रही है, हैंड्स रैप हो रहे हैं JAKE PAUL के, और जो बाकी टीममेट्स उस टाइम पे मौजूद थे JAKE PAUL के, वो टॉन्ट कर रहे थे वुडली को, you know typical fashion में। और उस टाइम पे Woodley obviously you know it was not his fight, वो फाइट कर रहे थे you know against Ben Askren, JAKE PAUL. So but वहाँ पे जो वो क्लिप थी उसको बहुत लोगों ने किया था क्रिटिसाइज़ की Woodley is a legit UFC champ, former champ, जिसने फाइट की है against best of the best. You know he won against Monte Thompson, against Robbie Lawler. So उनको जो डिसरिस्पेक्ट मिली उसका बाद में लोगों ने काफ़ी उसको बारे में बात की थी। और उस टाइम पे शायद ये बात चल रही थी कि शायद ये फाइट फिर से बुक हो सकती है, ये फाइट बुक हो सकती है जहाँ पे एक प्रॉपर MMA फाइटर जो कि टायरन वुडली हैं, हालांकि एक्स UFC फाइटर हैं अब, उनको UFC ने अभी हाल ही में रिलीज़ किया था, लेकिन फिर भी वो बहुत बेहतर अपोनेंट है कंपेयर टू बेन एस्क्रेन।
I would say कि वो अब तक एम ए वर्ल्ड के शायद बेस्ट you know hope होंगी जो कि फाइट कर रहा है अगेंस्ट JAKE PAUL. हालांकि अगर बात करें टायरन वुडली के बारे में तो जिस तरीके से उनकी जो लास्ट कुछ फाइट्स हुई बैक टू बैक लॉसेस, जब से वो हारे हैं अपनी fight against current champ Kamaru Usman, you know कुछ खास वो कर नहीं पाए। और जो उनका जो नॉट जस्ट की फाइट वो हारे, उनका एक राउंड जीतना बहुत मुश्किल हो गया था। And if I am not wrong, उन्होंने अब तक एक राउंड नहीं जी-, जीता है जब से वो हारे हैं अगेंस्ट कमारू उस्मान, जो कि अपने में बहुत बड़ी बात है। पर लॉजिक ये दिया गया कि it's a confidence issue, it's a issue of the you know mindset. He is there, he is the same fighter, but the mindset has changed, the, the belief has gone. और यहाँ पे जब वुडली को आई थिंक एक सबसे बड़ा मिल रहा होगा पे डे, हालांकि ही वाज चैंपियन UFC, लेकिन यहाँ पे जो पैसा वो कमाएंगे I think it will be maybe I think it's more than his biggest pay day in UFC. Uh, हम जानते हैं कि जो लास्ट फाइट हुई थी you know with Jake Paul, uh, against Ben Askren, Ben Askren ने कम से कम वन मिलियन डॉलर रुपए कमाए थे उस फाइट के लिए, मे बी इवन मोर, कौन जानता है। और यहाँ पे उनके लिए जब UFC ने उनको निकाल दिया है, यू नो <laughs> एक तरीके से गिफ्ट है यू नो भगवान का कि जाओ बेटा एक और फाइट करो और कमाओ इतना रुपया। और very happy for Tyron Woodley. और उनके लिए शायद अगर ये फाइट वो जीत जाते हैं, एक उनके लिए एक नई विंडो खुलेगी कि he is not just not just a ex UFC champ, he is also a very good boxer, he can also beat boxers. बात करें अगेन, अगर बात करें JAKE PAUL के बारे में और, अ, जो कहते हैं लोग आजकल पॉल ब्रदर्स के बारे में, सो पॉल ने बहुत तरीके से ये बात साफ कर दिया है कि नॉट यू नो जेक ने ये बात बहुत साफ कर दी है कि ही नोज़ कैसे बढ़ना है आगे इस, इस बिज़नेस में। ना, ना ही उनका बैकग्राउंड है वो किसी प्रोफेशनल स्पोर्ट्स से बिलोंग करता है, neither he was any, any professional player, but just because of he is popular, fame, followers, वो आगे बढ़ रहे हैं। और आई थिंक ये उनकी अब तक की शायद सबसे टफेस्ट फाइट होगी इन टर्म्स ऑफ कंपटीशन। उनकी फर्स्ट फाइट हुई थी against a very unknown guy, not even a you know a proper you know fighter, just you know ex you know basketball player. और यहाँ पे उसके बाद वो फाइट करते हैं अगेंस्ट बेन एस्क्रेन, जो कि he was retired for a long time, but Woodley अभी भी फ्रेश हैं। उनकी लास्ट फाइट बहुत अभी हुई थी, uh, शायद last to last month against Vicente Luque, and he was showing some you know some sign of his comeback. हालांकि फाइट वो हार जाते हैं by submission, but still we saw कि yes maybe Woodley can come back. और यहाँ पे फाइट करना अगेंस्ट वुडली उनके लिए बहुत बड़ा जंप होगा कंपेयर टू फाइट करना अगेंस्ट एक और fighter just like बेन एस्क्रेन या कोई और ऐसा एक्स फाइटर जो कि कहीं पर भी किसी लीग में नहीं है। बट दोस्तों इससे big news, next week fight fight होने वाली है। उनके जो भाई हैं LOGAN Paul, वो फाइट करेंगे अगेंस्ट FLOYD Mayweather जून छः को इन boxing fight. बट उस फाइट में लिटरली कोई इंटरेस्ट नहीं है, zero interest, because there is no comparison. You know FLOYD Mayweather, you know again very aged fighter, and it's more of just a show off to get money. But अगर बात करें इस फाइट के बारे में तो यहाँ पे रियल इंटरेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं फिर से एक बार एक MMA फाइटर रिप्रेजेंट कर रहा है हमें, और वो फाइट करेगा against JAKE PAUL. So that's a interesting fight compare to जो फाइट नेक्स्ट वीक है उनके बड़े भाई की, LOGAN Paul versus FLOYD Mayweather. So दोस्तों इंटरेस्टिंग टाइम, और I think this fight would be slightly more interesting, maybe even way more interesting than you know Ben Askren fight. तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।